नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel The Autring में। मैं हूं NIDHI YADAV और आज मैं आपको एक ऐसा चेहरा जो किसान आंदोलन के समय बहुत उभर के आया है के बारे में बताऊंगी, जो है RAKESH TIKAIT। Rakesh Tikait का जन्म 4 जून उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। पूर्व में Bku के अध्यक्ष महेंद्र सिंह टिकैत के वो दूसरे बेटे हैं। उन्होंने मेरठ यूनिवर्सिटी से एमए किया है और लॉ की डिग्री भी प्राप्त की है। उन्नीस सौ पिचासी से उन्नीस सौ तिरानवे तक पुलिस कांस्टेबल की नौकरी की। टिकैत ने अपनी ज़िंदगी में दो बार इलेक्शन लड़े। पहला आरएलडी पार्टी की तरफ से लोकसभा सीट पे अमरोहा से और दूसरा था खतौली से असेंबली सीट पे। उनका संगठन उत्तर प्रदेश और उत्तर भारत में सक्रिय है। वह सिसौली के एक किसान नेता हैं। राकेश टिकैत भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। भारतीय किसान यूनियन एक ऐसा किसान संगठन है जिसकी पहचान पूरे देश में है और इसके अध्यक्ष राकेश टिकैत के बड़े भाई नरेश टिकैत हैं। लेकिन व्यवहारिक तौर पर यूनियन से जुड़े फैसले राकेश टिकैत ही लेते हैं। राकेश टिकैत 2020 में कृषि कानून के विरोध में गाजीपुर बॉर्डर पर धरना प्रदर्शन से चर्चा में रहे। उन्होंने किसान आंदोलन को एक नया रूप दिया। लोगों ने उन्हें बहुत पसंद किया और एक समय ऐसा था जिस वक्त हर जगह सिर्फ राकेश टिकैत की बात होती थी। उन्होंने बेबाकी से अपनी सारी शर्तें सरकार के आगे रखी, किसानों के साथ तीनों कानूनों को रद्द करने पर अड़े रहे। जब 26 जनवरी को किसानों ने बैरिकेडिंग तोड़कर दिल्ली में एक गलत माहौल बनाया था, उसके बाद कोई भी उनका समर्थन नहीं कर रहा था और हज़ारों की तादाद में खड़ी पुलिस उन्हें बॉर्डर खाली करने का ऑर्डर दे चुकी थी। पुलिस ने साफ कर दिया था अगर वह नहीं हटे तो उन्हें ज़बरदस्ती करनी पड़ेगी। काफ़ी किसान नेताओं ने बॉर्डर खाली भी कर दिए थे, पर उस वक्त राकेश टिकैत ही थे जो अड़े रहे कि वे बॉर्डर खाली नहीं करेंगे जब तक सरकार तीन काले कानून वापस नहीं ले लेती। उस दिन जब वो अपना इंटरव्यू दे रहे थे रात के समय, तब उनकी आंखों में बोलते-बोलते आंसू आ गए, जिसके बाद राकेश टिकैत के लिए सबके मन में सहानुभूति आ गई। कुछ लोगों का कहना यह भी था कि वो सब सिर्फ नाटक है, जनता की तरफ अपना ध्यान खींचने के लिए। उनको रोता देख भाई नरेश टिकैत ने अपनी गांव में मीटिंग बुलाई और फिर किसानों ने वहां जाने का फैसला किया और किसान आंदोलन को इससे बढ़ावा मिला। जनता का उनको समर्थन मिलने की वजह से पुलिस भी उन्हें हटा ना पाई और ख़त्म होते किसान आंदोलन को दोबारा एक रफ्तार मिली। राकेश टिकैत की यह निडरता और आत्मविश्वास ही था जिससे वह कानूनों के हित के लिए खड़े रहे। आज भी राकेश टिकैत किसानों के साथ खड़े हैं और सरकार से कानूनों को रद्द कराने के लिए और सरकार के साथ दोबारा वार्ता शुरू हो सके, जो कि 26 जनवरी की घटना के बाद रुक गई थी, उसे दोबारा शुरू कराने के लिए प्रयास कर रहे हैं। उनका संघर्ष अब भी जारी है।
कोविड महामारी के समय भी 26 मई को किसानों ने मिलकर काला दिवस मनाया और अब 1 जून को वह क्रांति दिवस मनाएंगे, जिसमें वह तीनों कानूनों की प्रतियां जलाएंगे। अब यह तो समय ही बताएगा कि वह अपने इस आंदोलन में सफल होंगे कि नहीं। तो ये थी RAKESH TIKAIT की कहानी मेरे शब्दों में। ऐसे ही कुछ खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Autring। धन्यवाद।